हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे De-Moivers Theorem से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। जैसा कि हमने लास्ट लेक्चर में De-Moivers Theorem किस तरह से प्रूफ होती है वो हम ऑलरेडी देख चुके हैं। अगर आप वो वीडियो नहीं देखे हैं तो वो वीडियो ज़रूर देखिएगा, जिससे कि आपको ये क्वेश्चन और अच्छे से समझ में आएगी। तो चलिए इसकी सॉल्यूशन करते हैं। फर्स्ट हमारा क्वेश्चन है prove that cos three theta plus iota into sine three theta whole raised to the power 5 into bracket cos 2 theta minus iota into sin 2 theta whole raised to the power 3 y cos 4 theta plus iota into sin 4 theta whole raised to the power minus 9 और bracket close into bracket cos 5 theta plus iota into sin 5 theta whole raised to the power 9 और इक्वल टू हमें 1 प्रूफ करना है। ठीक है, तो हमें L H S equal to लेना है यहाँ पे और हम अकॉर्डिंग टू De-Moivers Theorem के ही रूल से हम इसे सॉल्व करेंगे। मीन्स अगर ये हमारा जो भी फैक्टर है cos three theta plus iota into sine three theta whole raise to the power five into cos two theta minus iota into sine two theta whole raise to the power three by cos four theta plus iota into sine four theta whole raise to the power minus nine into cos five theta plus iota into sine five theta whole raise to the power nine. ठीक है, मीन्स कि इसकी पावर माइनस माइनस में है, माइनस नाइन है और ये पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है, बट ये फैक्टर हमारा माइनस में है। तो हम अकॉर्डिंग टू De-Moivers Theorem से जो भी हमारा पावर होता है वो एंगल में आता है। हम निगेटिव के लिए भी यहाँ पे देख चुके थे, यहाँ पे अगर निगेटिव है तो cos, cos theta minus iota into sine theta ये अगर रहेगी whole raise to the power n तो भी वो हमारा एंगल में ये टर्म आएगा। मीन्स कि अगर हम इसे पॉजिटिव बनाने की यहाँ पे मीन्स ये अगर हम पॉजिटिव बनाएं तो हमारा फार्मूला क्या हो जाएगा, minus two theta cos minus theta equal to cos theta होता है plus iota into sine minus two theta, इस तरह से भी हम इसे लिख सकते हैं। तो इक्वल टू हम ये हमारा रफ है, ठीक है, तो हम इसे सॉल्व करते हैं अकॉर्डिंग टू De-Moivers Theorem के अकॉर्डिंग जो पावर है वो एंगल में आ जाएगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा cos three into five theta plus iota into sine three into five theta, इसे ब्रैकेट क्लोज कर लेते हैं क्योंकि ये फैक्टर मल्टीप्लाई में है। फिर हम इसे भी ले सकते हैं cos three into two into theta means कि two theta three minus iota into sine three into two into theta, ठीक है, ये फैक्टर में है, ठीक है, बाई यहाँ पे भी हमारा क्या हो जाएगा कॉस नाइन है माइनस नाइन, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस nine into four theta plus iota into sine minus nine into four theta और ये cos nine into five theta plus iota into sine nine into five theta, इस तरह से, और ये ब्रैकेट क्लोज हो जाएगी। अब इसे सबसे पहले तो हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा cos fifteen theta plus iota into sine fifteen theta into, ये हमारा, हम इसे कर्ली ब्रैकेट दे देते हैं, फिर ये भी हमारा फैक्टर है तो ये हो जाएगा six theta minus iota into sine six theta by यहाँ पे हो जाएगा cos minus thirty six theta plus iota into sine minus thirty six theta, curly bracket close, और यहाँ पे कॉस नाइन इंटू फाइव है तो forty five theta plus iota into sine forty five theta, इसे भी क्लोज कर लेते हैं। अब यहाँ पे अकॉर्डिंग टू De-Moivers Theorem हम यहाँ पे सिंपली अगर इसे मल्टीप्लाई करें तो भी ये हमारा सॉल्व होगा, लेकिन अगर सपोज हम थ्योरम में देखे थे कि अगर ये थीटा फिफ्टीन थीटा के जगह पे थीटा वन थीटा वन इसकी एंगल और इसकी angle theta two theta two इस तरह का फैक्टर हो तो ये माइनस में है तो क्यों इसे हम प्लस में कर कर अगर ये हमारा पॉजिटिव इस तरह से आ जाए, मीन्स यहाँ पे हम कर सकते हैं, हमारे पास है कॉस फिफ्टीन थीटा, तो cos fifteen theta plus iota into sine fifteen theta bracket close into cos, यहाँ पे cos minus theta equal to cos theta होता है तो इसे माइनस सिक्स थीटा भी हम लिख सकते हैं, और यहाँ पे माइनस है तो sine minus theta equal to minus sine theta होता है, तो अगर यहाँ पे प्लस ले ले तो iota into sine minus six theta इस तरह से वाई, यहाँ पे हमारे पास cos minus thirty six theta इस तरह से था plus iota into sine minus thirty six theta this term, ठीक है, मीन्स कि ये हमारे पास ये प्लस है, ठीक है, तो ये माइनस थर्टी सिक्स, ये हमारे पास थर्टी सिक्स थीटा इस तरह से है, तो और ये वाला टर्म है ये, ये टर्म है cos 45 theta plus iota into sine 45 theta. तो अगर ये हमारा सभी पॉजिटिव में है, मीन्स सभी प्लस में है, तो cos theta 1 plus iota into sine theta 1 into cos theta 2 plus iota into sine theta 2, इस तरह से फैक्टर में रहता था तो एंगल ऐड हो जाता था। मीन्स कि यहाँ पे अगर De-, De Moivers Theorem से हम देखें तो ये हमारा एंगल ऐड हो जाते थे। तो अगर यहाँ पे ऐड करें तो 15 थीटा और यहाँ पे ऐड होगा तो ये माइनस में है तो माइनस सिक्स थीटा हो जाएगा इस तरह से, और यहाँ पे plus iota into sine 15 theta minus six theta y, यहाँ पे cos minus thirty six theta और ये हमारा ऐड हो जाएगा 45 theta plus iota into sine minus thirty six theta, क्योंकि ये हमारा इमेजनरी पार्ट है, प्लस 45 थीटा इस तरह से। क्योंकि अगर आप इसे मल्टीप्लाई करें, मीन्स कि पहले इससे इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो cos 15 theta into cos minus six theta इस तरह से आएगा, फिर ये हमारा रियल पार्ट हो जाएगा, फिर इससे इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो आयोटा का स्क्वायर, तो minus one sine fifteen theta into sine minus six, minus six theta, तो ये cos A into cos B minus sine A into sine B के फॉर्म में बनेगा, जहाँ पे हम माइनस में है तो ये हमारा प्लस में हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे माइनस सिक्स थीटा है तो इसलिए वो प्लस साइन हमारा माइनस में ये माइनस सिक्स थीटा होगा, ठीक है। तो इस तरह से cos 15 theta minus six theta, तो इसे हम लिख सकते हैं cos 9 theta plus iota into sine 9 theta by यहाँ पे minus thirty six theta plus forty five six theta है, तो ये भी हमारा cos 9 theta plus iota into sine 9 theta ये टर्म आ जाएगा। अब ये दोनों जो हमारा है ये दोनों सेम आ गए तो ये हमारा कैंसिल हो जाएगा, तो इक्वल टू ये 1 आ जाएगा, मीन्स ये हमारा आर एच एस आ गया। तो I hope ये क्वेश्चन आपको समझ में आए होंगे किस तरह से हम De-Moivers Theorem में जो भी हम फैक्टर लेते थे वहाँ पे हम एक टर्म स्किप कर दिए, मीन्स कि अगर हम इस तरह से ऐड किए तो हमारा एक टर्म स्किप हो गया, मीन्स कि इसके बाद हम इससे इससे मल्टीप्लाई करते, फिर इससे इससे मल्टीप्लाई करते, फिर इससे इससे करते, तो वो हमारा एक स्टेप और आता, तो उसके बाद हम इस टर्म पे आते, तो ये हमारा टर्म आ गया, ठीक है। तो I hope आप लोगों को ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number two, prove that cos theta plus iota into sine theta का whole raise to the power four by sine theta plus iota into cos theta का whole raise to the power four equal to cos theta plus iota into sine theta. ये हमें प्रूव करना है, ठीक है। तो ये हमें प्रूव करना है cos eight theta plus iota into sine eight theta. तो इसे किस तरह से प्रूव करेंगे, सॉल्यूशन एल एच एस लेकर चलेंगे, L H S equal to cos theta plus iota into sine theta whole raise to the power four by sine theta plus iota into cos theta whole raise to the power four. ये टर्म हमारे पास दिया हुआ है। तो ये जो ऊपर वाला हमारा जी ये फैक्टर है, तो ये cos theta plus iota into sine theta, ये हमारा फैक्टर तो सेम है, मीन्स कि बाई De-Moivers Theorem से, अकॉर्डिंग टू De-Moivers Theorem ये जो पावर है वो हमारा एंगल में आ जाएगा। बट जो ये वाला टर्म है यहाँ पे साइन थीटा है, मीन्स कि ये रियल पार्ट हो गया और ये इमेजनरी पार्ट हो गया। तो यहाँ पे हमें कॉस थीटा लाना होगा और यहाँ पे हमें साइन थीटा लाना होगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, ऊपर वाला टर्म में तो हम एंगल में मल्टीप्लाई कर सकते हैं, मीन्स कि ये cos four theta plus iota into sine four theta ये टर्म हो जाएगा। वाई इसे साइन थीटा को कॉस थीटा में हम चेंज कर सकते हैं, मीन्स कि अगर cos pi by two minus theta कर दे तो ये साइन थीटा आ जाएगा, means cos pi by two minus theta equal to sine theta होता है। तो यहाँ पे आयोटा इंटू साइन कॉस को हम साइन में चेंज करेंगे तो pi by two minus theta ये कॉस थीटा आ जाएगा whole raise to the power four. अब यहाँ पे जो हमारे पास ये टर्म आया तो हम इसे, इसे अब ये एंगल में हमारा आ सकता है, मीन्स कि यहाँ पे कॉस का फॉर्म आ गया और इमेजनरी पार्ट में हमें हमारा साइन का फॉर्म रहता है। तो यहाँ पे ये एंगल मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये cos four theta plus iota into sine four theta theta y यहाँ पे आ जाएगा cos four pi by two minus theta plus iota into sine four pi by two minus theta, ठीक है। ये सभी के मल्टीप्लाई में, मीन्स कि इसके एंगल में, अब इससे जब मल्टीप्लाई करेंगे तो ये four pi by two minus four theta और four pi by two minus four theta, तो हम इसे कैलकुलेशन कर लेते हैं। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, अगर हम यहाँ पे देखें फोर पाई बाई टू आया तो टू से फोर हमारा कैंसिल होगा, तो यहाँ two pi minus four theta हो जाएगा, two pi minus four theta, कुछ इस तरह से cos four theta plus iota into sine four theta y Cos two pi minus four theta plus iota into sine two pi minus four theta, ठीक है। अब यहाँ पे एक और हम फार्मूला जानते हैं, cos four theta plus iota into sine four theta by, हमें प्रूफ क्या करना है, cos eight theta plus iota into sine eight theta. तो यहाँ पे फोर तो है बट यहाँ पे फोर और लाना है, ठीक है। और तो यहाँ पे एक फार्मूला होता है क्या, cos two pi minus theta, अगर यहाँ पे थीटा रहे तो cos two pi minus theta equal to cos theta में आ जाएगा, तो यहाँ पे हो जाएगा कॉस फोर थीटा, ये हम फार्मूला अप्लाई कर लेंगे, प्लस आयोटा इंटू साइन, और ये sine two pi minus theta minus sine theta होता है, तो यहाँ पे हो जाएगा माइनस साइन थीटा, तो ये फोर थीटा और यहाँ पे माइनस होगा, तो इसे हम जब तक ब्रैकेट में लिख लेते हैं, यहाँ पे माइनस है, तो cos four theta plus iota into sine four theta by cos four theta minus iota into sine four theta, ये टर्म आ गया। अब जो हमारा ये टर्म है, अगर हम इसमें रेशनलाइज कर दें, मीन्स कि cos four theta minus iota into sine four theta, इसे हमें एलिमिनेट एलिमिनेट करना है, मीन्स कि इसे हमें कैंसिल करना है, तो किस तरह से करेंगे, तो यहाँ पे अगर cos four theta plus iota into sine four theta, ये टर्म से हम रेशनलाइज मीन्स कि ये, ये इस तरह से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, कॉस फोर थीटा, सॉरी ये एंगल हो जाएगा, plus iota into sine four theta, ठीक है, ये मल्टीप्लाई में है, तो जब ये हमारा मल्टीप्लाई में है तो इसे ठीक है, तो यहाँ पे means a, a minus b into a plus b equal to a square minus b square के फार्मूला पे हम इसे पुट कर देंगे, तो ये हमारा टर्म आ जाएगा, मीन्स ये हमारा कैंसिल हो जाएगा, आयोटा का स्क्वायर होगा जो माइनस वन देता है और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो हम इसे ऊपर में जो हमारा ये कॉस थीटा इस तरह से equal to cos four theta plus iota into sine four theta into ये हमारे पास cos four theta plus iota into sine four theta, ये टर्म हो गया। और ये हमारा टर्म क्या हो जाएगा, cos square four theta square में माइनस आयोटा का square into sine square four theta equal to, अब यहाँ पे हम देख रहे हैं कॉस थीटा, अगर इसे थीटा वन मान ले, इसे थीटा टू माने, तो ये दोनों ऐड हो जाएगा, एंगल एंगल दोनों का ऐड हो जाएगा, दोनों हमारा टर्म सेम है, फैक्टर सेम है, सिर्फ एंगल चेंज है, तो एंगल हमारा ऐड होता है by according to De Moivers theorem.
में सिर्फ एंगल।
तो यहाँ पे four theta plus four theta इस तरह से हो जाएगा, plus iota into sine four theta plus four theta by यहाँ पे कॉस स्क्वायर फोर थीटा, यहाँ पे इसकी वैल्यू आयोटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन होती है तो minus minus plus sine square four theta, ठीक है। तो जब हमारा एंगल सेम है और ये cos square theta plus sine square theta equal to one होता है तो एंगल सेम है और स्क्वायर में है तो इसकी वैल्यू वन हो जाती है और ये हमारा हो जाएगा cos eight theta plus iota into sine eight theta. तो ये हमारा प्रूफ हुआ बाई वन। तो इक्वल टू हमें आर एच एस यही लाना था, cos eight theta plus iota into sine eight theta. तो equal to R H S, R H S hence, hence proved, proved. तो ये हमारा क्वेश्चन सॉल्व हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस टाइप के भी क्वेश्चन हमारे एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो prove that A plus iota into B का whole raise to the power m by n plus A minus iota into B whole raise to the power m by n equal to two bracket A square plus B square whole raise to the power m by n into cos m by n into tan inverse B by A. ये हमें प्रूफ करना है। तो हम इसे किस तरह से प्रूफ करते हैं, जैसा कि ये क्वेश्चन जो हम देखें ये हमारा प्रूफ हुआ, तो यहाँ पे सभी De-Moivers Theorem से रिलेटेड है, ये भी हमारा De-Moivers Theorem से रिलेटेड है। बस हम इसे, इसमें हम कुछ फार्मूला और यूज़ करेंगे जो कि हमारा पोलर फॉर्म से रिलेटेड है। अगर हम इसे L H S means L H S लेकर चलते हैं और आर एच एस हमें प्रूव करना है, तो A plus iota into B raise to the power m plus n, m by n, ये एम बाई एन है, plus A minus iota into B raise to the power m by n, इसे इक्वेशन फर्स्ट मान लेते हैं। लेट, लेट या पुट हम कुछ भी कर सकते हैं, मीन्स कि पुट मान लीजिए या फिर लेट मान लीजिए। Put A equal to R cos theta, means ये हमारा रियल पार्ट है, ये हमारा इमेजनरी पार्ट है, तो A equal to R cos theta मान लिए और B equal to R sine theta मान लिए, क्योंकि हमें ये ए और बी के फॉर्म में, तो हमें इसे कॉस थीटा और आर साइन थीटा के फॉर्म में, मीन्स कि आर साइन थीटा माने तो ये आर आर हमारा कॉमन हो जाएगा और ये हमारा कॉस थीटा और साइन थीटा के फॉर्म में आ गया। इसे हम इक्वेशन सेकंड मान लेते हैं, इसे हम इक्वेशन थर्ड मान लेते हैं, ठीक है। जब ये हमारा दो इक्वेशन हो गया तो इन दोनों इक्वेशन को हम स्क्वायरिंग एंड एडिंग कर देंगे। अगर squaring, squaring and adding Adding first, second and third we get, ठीक है। जब इन दोनों को ऐड करेंगे तो r square cos square theta plus r square into sine square theta equal to a square plus b square हो जाएगा। इसमें से आर स्क्वायर कॉमन ले लेंगे तो cos square theta plus sine square theta equal to a square plus b square. तो यहाँ से हमारे पास cos square theta plus sine square theta equal to one होती है, तो a square plus b square हो गया और आर की वैल्यू यहाँ से root under a square plus b square हो गया। तो यहाँ पे इसे सॉल्व करने के लिए मैं यहाँ पे इस तरह से बताई हूँ। अब आर की वैल्यू और यहाँ पे हम इस तरह से भी ले सकते थे, रियल का स्क्वायर प्लस इमेजनरी का स्क्वायर, तो ये हो गया, मीन्स कि ये ए और बी के जगह पे यहाँ पे पुट करेंगे। अब यहाँ से हम थीटा की वैल्यू निकाल लेते हैं। अगर सेकंड और थर्ड को Dividing, dividing, dividing equation second and third, तो r sine theta by r cos theta equal to b by a हो जाएगा।
And theta.
तो यहाँ से आर आर कैंसिल हो गया, तो tan theta equal to b by a, तो थीटा इक्वल टू हो जाएगी tan inverse b by a. तो ये तो बी बाई ए थीटा की वैल्यू आ गई। तो हम यहाँ पे पुट करेंगे तो इक्वेशन फर्स्ट हम लेकर चलते हैं फ्रॉम, फ्रॉम फर्स्ट से, फर्स्ट से a plus iota into b whole raise to the power m by n plus i ये bracket a minus iota into b whole raise to the power m by n, ये टर्म है, ठीक है, this term. अब यहाँ पे ए के जगह पे आर कॉस थीटा हम पुट करेंगे तो आर तो सभी में कॉमन है, तो यहाँ आर पे भी power m raise to the power m by n आ जाएगा, पहले ही कॉमन ले लेते हैं। यहाँ पे आ जाएगा cos theta plus iota into sine theta whole raise to the power m by n plus यहाँ पे r raise to the power m by n into a की जगह पे cos theta minus iota into sine theta whole raise to the power m by n. अब ये जो टर्म आ गया यहाँ पे इक्वल टू दे देंगे क्योंकि इसके इक्वल टू है, और यहाँ पे आर की वैल्यू हम पुट कर देंगे। अगर ये हमारा बाई De Moivers Theorem से जो पावर है वो इसके एंगल में आएगा, तो r raise to the power m by n और यहाँ पे हो जाएगा cos m theta by n plus iota into sine m theta by n plus r raise to the power m by n और यहाँ पे cos m theta by n minus iota into sine m theta by n. और ये भी हमारा फार्मूला होता है Cos theta minus iota into sine theta whole raise to the power n अगर हो तो ये cos n theta minus iota into sine n theta ये टर्म भी होता है, ठीक है। तो ये हमारा ये टर्म आ गया। तो यहाँ से r raise to the power m by n, r raise to the power m by n, ये हम कॉमन ले लेंगे। तो जब कॉमन लेंगे तो equal to r raise to the power m by n common हो जाएगी। तो यहाँ पे हमारे पास क्या बचेगी, cos m theta by n plus iota into sine m theta by n और this term plus cos m theta by n minus iota into sine m theta by n. अब ये टर्म इमेजनरी वाला पार्ट हम, हम देख रहे हैं कि ये हमारा कैंसिल हो रहा है क्योंकि ये सेम है। तो यहाँ पे r raise to the power m by n और यहाँ two cos m theta by n ये टर्म आ गया। अब आर की वैल्यू यहाँ पे हम पुट कर देंगे जो यहाँ पे हम फाइंड किए हैं। की वैल्यू हमारे पास आई है r equal to root under a square plus b square. तो यहाँ पे हो जाएगा root under a square plus b square whole raise to the power m by n into two cos m by n into theta equal to tan inverse b by a, ये टर्म आया। अब यहाँ पे रूट अंडर है तो a square plus b square का whole raise to the power m by two n इस तरह से हो जाएगा। फिर यही करना था, यहाँ पे आ जाएगा two cos m by n means कि ये हमारा एंगल है, एंगल के साथ tan inverse v by a, ठीक है। तो ये टू मल्टीप्लाई में है तो हम इस तरह से लिख सकते हैं two bracket a square plus b square whole raise to the power m by two n और यहाँ पे हो जाएगा cos bracket m by n tan inverse v by a इस तरह से। तो इक्वल टू ये आ गया R H S, hence proved. तो I hope आप लोगों को ये सभी क्वेश्चन समझ में आए होंगे। तो मैं कुछ क्वेश्चन आपको होमवर्क के लिए दे देती हूँ, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे टू हो जाएगा, यहाँ टू होगा क्योंकि ये यहाँ पे रूट अंडर है तो एम बाई टू एन हो जाएगा इसकी वैल्यू, ठीक है। तो यहाँ पे मैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे देती हूँ जिसे आप प्रैक्टिस करेंगे तो और अच्छे से ये सभी टर्म क्लियर होंगे। यहाँ पे मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होमवर्क में दे रही हूँ, ये सभी इंपॉर्टेंट्स हैं। मीन्स कि जैसा कि मैं यहाँ पे जो भी दो तीन क्वेश्चन आपको बताई हूँ ये इसी पे रिलेटेड ये सभी क्वेश्चंस हैं, ठीक है। और ये सभी क्वेश्चन अगर आप प्रैक्टिस कर लेते हैं तो De-Moivers Theorem से आपके क्वेश्चन सॉल्व होने लगेगी और सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन नंबर वन है हमारा cos theta plus iota into sine theta का whole raise to the power n equal to cos n bracket pi by two minus theta plus iota into sine n pi by minus theta, ठीक है, ये वाला टर्म है, मीन्स कि ये तो सिंपली यहीं पे हम देख रहे हैं कि ये साइन थीटा का फॉर्म है तो इसे हम कॉस थीटा में चेंज कर लेंगे और ये एंगल में हमारा ये मल्टीप्लाई हो जाएगा, और इसे साइन में चेंज करेंगे तो ये एंगल में मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये तो यहीं पे सॉल्व हो गया। इसी तरह से हमारा ये टर्म है जिसका फैक्टर फोर पावर फोर है और sine theta plus iota into cos theta का पावर फाइव है, और ये हमारा sine nine theta minus iota into cos nine theta, ये प्रूफ करना है। सेकेंड है number third, prove that one plus cos x plus iota into sine x का whole raise to the power eight plus one plus cos x minus iota into sine x का whole raise to the power n plus one into cos, ये पावर है इसका n one by two into x means की एंगल है एक्स बाई टू, ठीक है, और यहाँ पे cos n x by two means की एंगल में एन है, तो ये आपको ध्यान रखनी होगी, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट है prove that one plus cos theta plus iota into sine theta by one plus sine theta minus iota into cos theta whole raise to the power n equal to हमें प्रूफ क्या करनी है, sine theta plus iota into cos theta whole raise to the power n. जब आपको ये प्रूफ हो जाएगी तो इसके इक्वल टू हमें ये भी प्रूफ करनी है। तो आई होप आप लोग सभी क्वेश्चन बना लेंगे। अगर फिर भी कोई डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा, अगर कोई क्वेश्चन सॉल्व ना हो तो भी कमेंट कीजिएगा, मैं उसे सॉल्व कर कर आपको बता दूंगी। यहाँ पे हमारा नेक्स्ट है वन प्लस आयोटा का whole raise to the power n plus one minus iota का whole raise to the power n equal to two raise to the power n plus two by two into cos n pi by four where n is a positive integer. तो ये मैं यहाँ पे हिंट आपको दे रही हूँ कि ये वन है और यहाँ पे भी हमारा कांस्टेंट वन है, तो यहाँ पे हमें one equal to r cos theta मान लेना होगा, और ये भी हमारा इमेजनरी पार्ट में भी वन है तो one equal to r sine theta मान लेना होगा। फिर आर की वैल्यू निकालिएगा, थीटा की वैल्यू निकालिएगा और फिर इसे जब सॉल्व कीजिएगा तो ये आपका इतना आ जाएगा। तो I hope आप लोगों को सभी क्वेश्चन समझ में आए होंगे।
आप लोगों को।
अगर फिर भी कोई डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में कुछ और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ। इसी से रिलेटेड हम De-Moivers Theorem का एक और लेक्चर देखेंगे, उसके बाद De-Moivers Theorem का एप्लीकेशन देखेंगे। Thank you for watching this video.